ओम शांती पाँच एप्रिल दो हजार चौबीस मीठे प्यारे बाबा के आज के मधुर पहावाक्य आज की मुली के कुछ मुख्य पॉइंट्स आज बाबा हमें समझाते कि हम बच्चों को एक बाब की याद से ही स्वयम को निहाल करना है और सब संग तोड एक बाब के संग में रहना है इश्वरिय पढ़ाई को धारत करने के लिए अपनी बुद्धी को संपूर्ण पावन बनाना है बाबा की हर श्रीमत को जी हजूर हाजर कहके पालन करना है तो चलिए सुनते हैं आज की बाबा की मीठी प्यारी मुडली ओम शांती बाबा कहते मीठे बच्चे बाब को प्यार से याद करो तो तुम निहाल हो जाएंगे नजर से निहाल होना माना विश्व का मालिक बनना प्रेशन नजर से निहाल कीनदा स्वामी सत्गुरू इसका वास्तविक अर्थ क्या है? उत्तर आत्मा को बाब द्वारा जब तीसरी आंख मिलती है और उस आंख से बाब को पैचान लेती है तो निहाल हो जाती अर्थात सत्गती मिल जाती है बाबा कहते बच्चे देही अभिमानी बन तुम मेरे से नजर लगाओ अर्थात मुझे याद करो और संग तो एक मेरे संग चोड़ो तो बेहाही अर्थात कंगाल से निहाल अर्थात साहुकार बन जाएंगे उम शान्ती मीठे मीठे रुखानी बच्चे किसके पास आते हैं? रुखानी बाब के पास समझते हो हम शिव बाबा के पास चाते हैं ये भी चानते हैं शिव बाबा सब आतमाओं का बाब है ये भी बच्चों को निश्चे चाहिए कि वह सुप्रीम टीचर भी है तो सुप्रीम गुरु भी है सुप्रीम को परम कहा जाता है उस एक को ही याद करना है नजर से नजर मिलाते हैं गायन है नजर से निहाल किंदा स्वामी सद्गुरू उनका अर्थ चाहिए, नजर से निहाल किसको? जरूर सारी दुनिया के लिए कहेंगे, क्योंकि सर्व का सद्गती दाता है, सर्व को इस पतित दुनिया से ले जाने वाला है. अब नजर किसकी? क्या ये आँखें? नहीं, तीसरी आँख मिलती है ज्ञान की, जिससे आत्मा चानती है, ये हम सभी आत्माओं का बाप है. बाप आत्माओं को राय देते हैं, कि मुझे याद करो. बाप आत्माओं को समझाते हैं, आत्माओं ही पतित तमो प्रधान बनी है. अब ये तुम्हारा 84 जन्म है. ये नाटक पूरा होता है. पूरा होना भी चाहिए सरूर. हर कल्प पुरानी दुनिया से नई बनती है. नई सोफित पुरानी होती है. नाम भी अलग है. नई दुनिया का नाम है सत्युग. बाप ने समझाया है, पहले तुम सत्युग में थी. फिर पुनर जन्म लेते 84 जन्म बिताए. अब तुम्हारी आत्माओं तमो प्रधान बन बन गई है. बाप को याद करेंगे तो निहाल हो जाएंगे. बाप सम्मुख कहते हैं, मुझे याद करो, मैं कौन? परंपिता परमात्मा. बाप कहते हैं, बच्चे देही अभिमानी बनो. देह अभिमानी नहीं बनो. आत्म अभिमानी बन, तुम मेरे में नजर लगाओ. त आपको याद करते रहो. इसमें कोई तकलीफ नहीं. आत्मा ही पड़ती है. पाठ बजाती है. कितनी छोटी है? जब यहाँ आते हैं, तो 84 जन्मों का पाठ बजाती है. फिर वही पाठ रिपीट करना है. 84 जन्मों का पाठ बजाती, आत्मा पतित्पन पड़ी है. अब आत् में कुछ भी दम नहीं रहा है। अब आत्मा निहाल नहीं बेहाल अर्थात कंगाल है। फिर निहाल कैसे बने। यह अक्षर भक्ति मार्ग के हैं जिस पर बाप समझाते हैं। वेद, शास्त्र, चित्रों आदि पर भी समझाते हैं। तुमने यह चित्र, श्रीमत पर बनाए ह आस्वरी मत पर तो अनेक धेर के धेर चित्र बनाए हैं उनका कोई ओक्यूपेशन नहीं यहां तो बाप आकर बच्चों को पढ़ाते हैं भगवानों वाच है तो उनकी नौलेश हो गई स्टूडन चानते हैं यह फलाना ठीचर है यहां तुम बच्चे जानते हो कि बेहत का पाप एक ही पार आकर ऐसी वंडरफूल पढ़ाई पढ़ाते हैं इस पढ़ाई और उस पढ़ाई में रात दिन का फर्क है बैपढई पढ़ते पढ़ते रात पढ़ जाती है इस पढ़ाई से दिन में चले जाते हैं वह पढ़ाईयां तो जन जन मांतर पढ़ते आए इसमें तो बाप साफ पतलाते हैं कि आतमा जब पवित्र होगी तब धारना होगी कहते हैं शेरनी का दूर सोने के बरतन में ही टहरता है तुम बच्चे समझते हो हम अब सोने का बरतन बन रहे हैं होंगे तो मनुश्य ही परन्तु आत्मा को सब पूर्ण पवित्र बनना है 24 केरेट था अभी 9 केरेट हो गया है आत्मा की जोती जो जगी हुई थी वह अब भुझ गई है जोती जगी हुई और भुझी हुई बालों में भी फर्ट है जोती कैसे जगी और पद कैसे पाया ये बाप ही समझाते हैं बाप कहते हैं मुझे याद करो जो मुझे अच्छी तरह याद करेंगे मैं भी उनको अच्छी तरह याद करूँगा ये भी बच्चे जानते हैं नजर से निहाल करने वाला एक बाप ही स्वामी है इनकी आत्मा भी निहाल होती है, तुम सब परवाने हो, उनको शमा कहते हैं, कोई परवाने सिर्फ फेरी पहनने आते हैं, कोई अच्छी तरह पैचान लेते हैं, तो जीते जी बर जाते हैं, कोई फेरी पहन चले जाते हैं, फिर कभी-कभी आते हैं, फिर चले जाते हैं, इस स संगम का ही सारा गायन है इस समय जो कुछ चलता है उनके ही शास्त्र बनते हैं बाप एक ही बार आकर वर्सा देकर चले जाते हैं बीहत का बाप जरूर बीहत का वर्सा देंगे गायन भी है 21 पीड़ी सत्युग में वर्सा कौन देते हैं भगवान रचैता ही आधा कल्प के लिए वर्सा देते हैं रचना को याद भी सब उनको करते हैं वे पाप भी है तो टीचर भी है स्वामी सत्गुरु भी है भल तुम और किसको भी स्वामी सत्गुरु कहते होंगे परन्तु सत एक ही बाप है टूथ हमेशा ही बाप को कहा जाता है वे टूथ क्या आकर करते हैं वही पुरानी दुनिया को सचखंड बना देते हैं सचखंड के लिए हम पुरिशार्थ कर रहे हैं जब सचखंड था तो और सबखंड नहीं थे ये सब पीछे आते हैं सचखंड का किसको भी पता ही नहीं बागी जो अबखंड है उनका तो सबको मालूम है अपने अपने धर्म स्थापक को जानते हैं बागी सूरिवंची चंद्रवंची और इस समय संगम युगी ब्रामन कुल को कोई जानते नहीं हैं प्रजा पिता ब्रह्मा को मानते हैं कहते हैं हम ब्रामन ब्रह्मा की अलाद हैं परंतु वह हैं कुखवंचावली तुम हो मुखवंचावली वह हैं अपवित्र तुम मुखवंचावली हो पवित्र तुम मुखवंचावली बन फिर छीची दुनिया रावन राज्य से चले जाते हो वहां रावन राज्य होता नहीं अब तुम चलते हो नहीं दुनिया मे उनको कहते हैं बाइसलेस वर्ल्ड, वर्ल्ड ही नहीं और पुरानी होती है, कैसे होती है ये भी तु जान गए हो, दूसरा तो कोई की बुद्धी में नहीं है, लाको वर्ष की बात को कोई जान भी न सके, ये तो थोड़े समय की बात है, ये बाप बैट पच्चों को समझात हैं, बाप कहते हैं, मैं आता ही तब हूँ, जब खास भारत में धर्म ग्लानी होती है, दूसरी चगह तो किसको पता ही नहीं कि निराकार परमात्मा क्या चीज है, बड़ा बड़ा लिंक बना कर रख दिया है, बच्चों को समझाया है, आत्मा का साइस कभी छोटा बड़ा नहीं होता है, जैसे आत्मा अविनाशी है, वैसे बाप भी अविनाशी है, वह है सुप्रीम आत्मा, सुप्रीम माना वै सदैफ पवित्र और निर्विकारी है, तुम आत्माई भी निर्विकारी थी, दुन्या भी निर्विकारी थी, उनको कहा ही चाता है संपूर्ण निर विकारी, नई दुनिया फिर जरूर पुरानी होती है, कला कम होती जाती है, दो कला कम चंद्रवंची राज्य था, फिर दुनिया पुरानी बनती जाती है, पीछे और और खंड आते जाते हैं, उनको कहा जाता है बाई प्लॉट, परंतु, मिक्सप हो जाते हैं, ड्रामा प्लैन अनुसार जो कुछ होता है वे फिर रिपीट होगा जैसे बौधियों का कोई बड़ा आया, इतनों को बौध धर्म में ले गया, धर्म को बदला दिया हिंदुों ने अपना धर्म आपे ही बदला है, क्योंकि कर्म ब्रष्ट होने से धर्म ब्रष्ट भी हो पड़े हैं, बाम मार्ग में चले गए हैं, जगनात के मंदिर में भी भलकए होंगे परन्तु कोई का कुछ खयाल नहीं चलता, खुद विकारी हैं तो उनों को भी विकारी दिखा दिया है, ये नहीं समझते कि देवताईं जब बाम मार्ग में गए हैं, तब ऐसे बने हैं, उस समय के ही ये चित्र हैं, देवता नाम तो बड़ा अच्छा है, हिंदू तो हिंदूस्तान का नाम है, फिर अपने को हिंदू कह दिया है, कितनी भूल है, इसलिए बाप कहते हैं, यदा यदा ही धर्मस्य, बाबा भारत में आते हैं, ऐसे तो नहीं कहते, मैं हिंदूस्तान में आता हूँ, यह है भारत, हिंदूस्तान वा हिंदू धर्म है नहीं, मुसल्मानों ने हिंदुस्तान नाम रखा है ये भी ट्रामा में नूंद है अच्छी रीती समझना चाहिए ये भी नौलेज है पुनर जनम लेते लेते बाम मार्ग में आते आते ब्रश्टाचारी बन पड़ते हैं फिर उनों के आगे जाकर कहते हैं आप संपूर्ण निर्विकारी हो हम विकारी पापी हैं और कोई खंडवाले ऐसे नहीं कहेंगे हम नीच हैं अत्वा हमारे में कोई गुन नहीं है ऐसे कहते कभी सुना नहीं होगा सिक लोग भी गरंत के आगे पैठते हैं परन्तु ऐसे कभी नहीं कहते कि नानक तुम निर्विकारी, हम विकारी नानक पंथी कंगन लगाते हैं वह है निर्विकारी पने की निशानी परन्तु विकार विगर रह नहीं सकते हैं जूठी निशानिया रगदी हैं जैसे किंदू लोग जनेयों पहनते हैं पवित्रता की निशानी है आजकल तो धर्म को भी नहीं मानते, इस समय भक्ती मार्ग चल रहा है, इनको कहा जाता है भक्ती कल्ड, ज्यान कल्ड सत्यूग में है, सत्यूग में देवताई हैं संपूर्ण निर्विकारी, खल्यूग में संपूर्ण निर्विकारी कोई होना सके, प्रवृती मार्ग वालों की स्थापना तो बाप ही करते हैं बागी सब गुरू है निवृती मार्ग वाले उनसे उनों का जोर जास्ती हो गया है बाप केते हैं ये जो कुछ तुमने पढ़ा है उनसे मैं नहीं मिलता हूँ मैं जब आता हूँ तो सब को नजर से निहाल कर देता हूँ गायन भी है नजर से निहाल कीनदा स्वामी सद्गुरू यहां तुम क्यों आए हो? निहाल बनने, विश्व का मालिक बनने बाप को याद करो तु निहाल बन जाएंगे ऐसे कभी कोई कहेंगे नहीं कि ऐसा करने से तुम यह बन जाएंगे बाप ही कहते हैं तुमको यह बनना है यह लक्षमी नारायन कैसे बने कोई को मालूम नहीं है तुम बच्चों को बाप सब कुछ बताते हैं यही 84 जन्मले पतित बने फिर तुमको यह बनाने आया हो बाप अपना परिचे भी देते हैं तो नजर से निहाल भी करते हैं यह किस के लिए कहते हैं एक सद्गुरू के लिए बै गुरू लोग तो धेर हैं और माताईं अब लाएं हैं भूली तुम सब भी भोलानाथ के बच्चे हो शंकर के लिए कहा है आँख खोली, विनाश हो गया, ये भी पाप हो जाए, बाप कभी ऐसे काम के लिए डायरिक्शन नहीं देते हैं, विनाश तो कोई और चीजों से होगा न, बाप ऐसे डायरिक्शन नहीं देते, ये तो सब साइंस निकालते रहते हैं, समझते हैं, हम अपने कुल का आपे ही व जिनाश करते हैं, वे भी बादे हुए हैं, छोड़ नहीं सकते, नाम कितना होता है, मून में जाते हैं, परन्तु फाइदा कुछ भी नहीं, मीठे मीठे बच्चे, तुम भी बाप से नजर लगाओ, अत्वा के आत्मा, अपने बाप को याद करो, तो निहाल हो जाएंगे, बाबा केते हैं, जो मुझे याद करते हैं, मेरे लिए सर्विस करते हैं, मैं भी उनको याद करता हूँ, तो उनको बल मिलता है, तुम यहां सपैठे हो, जो निहाल हो जाएंगे, वही राजा बनेंगे, गायन भी है, और संग तोड एक संग जोड़ू, एक है निराकार, आ बाब केते हैं, मुझे याद करो, तुम खुद केते हो, यह पतित पावन, यह किसको कहा, ब्रम्मा को, विश्नु को, शंकर को, नहीं, पतित पावन तो एक है, वह सदैफ पावन ही है, उनको कहा जाता है, सर्व शक्ति मान, बाब ही स्रिष्टी के आदी मध्य अंत की नौल सुनाते हैं, और सब शास्त्रों को जानते हैं, वे सन्याजी शास्त्र आदी पढ़कर टाइटल लेते हैं, बाब को तो पहले ही टाइटल मिला हुआ है, उनको पढ़कर थोड़े ही लेना है, अच्छा, मीठे-मीठे, सिकिलदे बच्चों करती, माद पिता, बाब तादा क याद-प्यार और गुद मॉनिंग, रुहानी बाब की रुहानी बच्चों को नमस्ते, हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाब तादा को दिल वर जान सिक्वा प्रेम से नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते जी, गुद मॉनिंग बाबा, शुक्रिया बाबा, धारना के लिए मु परवाना बनना है सिर्फ फेरी लगाने वाला नहीं इश्वरिय पहाई को धारन करने के लिए मुद्धी को संपूर्ण पावन बनाना है दूसरा पॉइंट और सब संग तोर एक बाप के संग में रहना है एक की याद से स्वयम को निहाल करना है वर्दान दिल की महसूस्ता से दिला राम की आशिर्वाद प्राप्त करने वाले स्वपरिवर्तक भव स्वपों परिवर्तन करने के लिए दो बातों की महसूस्ता सचे दिल से चाहिए पहला अपनी कमजोरी की महसूस्ता, दूसरा जो परिस्थिती वाव्यक्ती निमित बनते हैं, उनकी इच्छा और उनके मन की भावना की महसूस्ता, परिस्थिती के पेपर के कारण को जान, स्वयम को पास होने के श्वेश्थ स्वरूप की महसूस्ता हो, कि स्वस्थिती श्वेश्थ है, परिस्थिती पेपर है, ये महसूस्ता सहच परिवर्तन करा लेगी, और सच्छे दिल से महसूस किया, तो दिलाराम की आशिरवाद प्र जोगन वारिस वह है जो एवर रेडी बन हर कारे में जी हुजूर हाजिर कहता है ओम्शान की पिछा और उनके मन की भावना की मैसूसता परिस्थिती के पेपर के कारण को जान स्वयम को पास होने के श्रेष्ट स्वरूप की मैसूसता हो कि स्वस्थिती श्रेष्ट है परिस्थिती पेपर है ये मैसूसता सहच परिवर्तन करा लेगी और सच्चे दिल से मैसूस किया तो दिलाराम की आशिरवाद प्राप्त होगी स्लोगन जी हुजूर हाजिर कहता है ओम शान्ति